नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का unacademy psc sankalp पर। और एक बर्निंग इशू लेकर मैं आपके सामने आ चुका हूं। और ये बर्निंग इशू जो कि आपके स्क्रीन पर आपको देखने को मिल रहा होगा, जवानों के लिए Pitai शब्द पर क्यों भड़क गए s jaishankar. आपके स्क्रीन पर दोस्तों ये भारत के विदेश मंत्री s jaishankar साहब नजर आ रहे हैं। और कल एक वाकया घटा लोकसभा में, जिसके बाद जो है वो s jaishankar साहब जो है वो काफ़ी ज़्यादा भड़क गए। वाकया ये था दोस्तों कि लोकसभा में जयशंकर साहब जब अपना जवाब दे रहे थे तो उन्होंने rahul gandhi के उस बयान को लेकर उन्हें घेर दिया जिसमें उन्होंने कहा था कि जवानों की Pitai हो रही है। अब ये पूरा का पूरा मामला क्या है दोस्तों, इसके बारे में हम चर्चा करें, लेकिन इसके लिए हमें कुछ दिन पहले चलना होगा, यानी कि हमें 9 दिसंबर को चलना होगा। 9 दिसंबर को दोस्तों अगर आप ध्यान दोगे तो एक घटना घटी थी। आपके स्क्रीन पर दोस्तों ये पूर्वोत्तर भारत में अरुणाचल प्रदेश का जो है वो मैप देखने को मिल रहा है। और अरुणाचल प्रदेश में अगर आप देख रहे होंगे तो ये एक एरिया है दोस्तों जिसको कि तवांग कहा जाता है। इसी तवांग में अगर आप बात करेंगे, जहां आप देख रहे हैं कि यहाँ तिब्बत की सीमा जो है वो आपको टच करते हुए नजर आ रही है, जिसको कि चाइना अपना क्षेत्र कहता है। और तवांग से नीचे अगर आप देख रहे होंगे तो यहाँ आपको भूटान नजर आ रहा होगा। तो तवांग एक तरफ तिब्बत, दूसरे तरफ भूटान। और इसी तवांग में अगर हम बात करें तो 9 दिसंबर को चीनी सेना के साथ झड़प हुई। और इस झड़प पे जो है, क्योंकि पूरा देश जो है वो सरकार से जवाब मांग रहा था कि सरकार जवाब दे कि ये हो क्या रहा है, तो इसी पर विदेश मंत्री को जो है वो जवाब देना था। और जवाब देने के क्रम में उन्होंने rahul gandhi के ऊपर जो है वो सीधा निशाना छोड़ दिया। और निशाना जो छोड़ा, निशाना जो साधा, उसमें कहा कि देखिए rahul gandhi जी जो ने जवानों के लिए जो एक शब्द प्रयोग किया है कि जवानों की जो Pitai हो रही है, ये शब्द नहीं होना चाहिए, क्योंकि सैनिक जो हैं वो हमारे लिए सम्मान के विषय हैं, सैनिक जो है वो हमारे देश के सम्मान है। आइए पहले हम एक वीडियो देखते हैं, और ये वीडियो आपने कई बार देख भी लिया होगा, लेकिन इस वीडियो को हम देखते हैं जिसमें 9 दिसंबर को तवांग में क्या घटना घटी थी। इस वीडियो के माध्यम से आप जान सकते हैं दोस्तों कि किस प्रकार से भारतीय सेना और भारतीय सेना के साथ साथ आपके चीन की सेना, ये दोनों के बीच में आपको झड़प देखते हुए मिल रही है। ये कटीले तार आपको नज़र आ रहे हैं दोस्तों, और आपको कटीले तार के साथ साथ आप देख रहे होंगे कि भारतीय सेना के हाथ में आपको कुछ लाठियां नज़र आ रही हैं, दूसरे तरफ जो है वो चीनी सेना नज़र आ रही है, और दोनों के बीच में ये झड़प हो रही है, जिसपे कि आप देख रहे हैं कि भारतीय सेना की तरफ से जो है ये लाठियों के द्वारा वार भी किया जा रहा है। अब ये पूरी की पूरी घटना जो है वो अरुणाचल प्रदेश में हुई, और ये जो घटना हो रही है दोस्तों, ये ऐसा नहीं है कि पहली कोई घटना है जो कि चीन और भारत के सैनिकों के मध्य हुई। इसके पहले भी हमने देखा 2020 में भी जो है वो घटना हमें जो है वो देखने को मिल चुकी है, और ये घटना हमेशा हमें जो है देखने को मिलती है। आगे इसी क्लास में हम देखेंगे भारतीय और चीन की सीमा को जो साझा करने वाली रेखा है उसके बारे में, और उन घटनाओं के ऊपर भी हम चर्चा करेंगे जो घटना इसके पहले भी घट चुकी है। लेकिन जैसा कि मैंने कहा कि भारतीय जवानों के लिए जो Pitai का शब्द का इस्तेमाल किया गया, उससे विदेश मंत्री s jaishankar जो हैं वो काफ़ी खफा थे, और उन्होंने कांग्रेस नेता पर सीधा जो है वो निशाना साधा।
rahul gandhi ji के ऊपर, और उन्होंने कहा कि देखिए कि हमें विपक्ष की आलोचना से कोई परेशानी नहीं है, लेकिन हमारे जवानों का जो अपमान हो रहा है वो अपमान ना हो, जवानों के लिए जो शब्द प्रयोग हो रहा है Pitai, ये शब्द नहीं होना चाहिए, क्योंकि ये शब्द जो है वो भारतीय जवानों के बीच जो झड़प हुई थी भारतीय जवानों के चीनी सैनिकों के साथ, इसी पर जो है ये कांग्रेस नेता का जो है वो बयान आया था। क्योंकि rahul gandhi ने जो एक शब्द प्रयोग किया था, उन्होंने ये कहा था कि चीन हमारे सैनिकों की जो है वो Pitai कर रहे हैं। वीडियो आपकी स्क्रीन पर आपको देखने को मिल रहा है, जिससे कि आप समझ भी सकते हैं कि Pitai कौन किसकी कर रहा है। विदेश मंत्री जो हैं वो चीन की आक्रामकता पर विपक्ष के द्वारा जो बार बार प्रश्न उठाए जा रहे हैं उनके सवाल पर जो है वो जवाब भी दे रहे थे और उन्होंने कहा कि देखिए राजनीतिक आप आलोचना जो कर रहे हैं वो कीजिए, हमें राजनीतिक आलोचना से किसी भी प्रकार की कोई भी परेशानी नहीं है, लेकिन हमें अपने जवानों का अपमान बिल्कुल बर्दाश्त नहीं है। ठीक है, तो ये सारी की सारी जो है बातें हो रही थी और बार बार जो है वो यही कह रहे थे कि देखिए सैनिकों का प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से जो है वो सम्मान जो होना चाहिए और सैनिक जो हैं हमारे वो हमारे देश की जो है वो सीमा की जो है वो रक्षा कर रहे हैं। ये आप देख रहे हैं बहुत ही आपको विकट और विषम परिस्थिति वाला जो क्षेत्र नज़र आ रहा है। ये जो पहाड़ियाँ आपको नज़र आ रही हैं दोस्तों, ये 13,000 फीट की ऊंचाई की पहाड़ियाँ हैं, जो कि यांगसे का जो नाम है। तो 13,000 फीट की ऊंचाई पर हमारे सेना के जो जवान जो हैं वो हमारे देश की रक्षा के लिए जो है वो कार्य कर रहे हैं और इसी के ऊपर जब प्रश्न उठ रहा है तो जो है वो बार बार जो है इसके पर जो है वो जयशंकर साहब जो है वो कहीं ना कहीं आपत्ति भी दर्ज कर रहे हैं। लेकिन इन्होंने एक बात और भी कहा कि देखिए हम जान रहे हैं कि चीन किस प्रकार से चीन और भारत के संबंध जो है वो गंभीर होते जा रहे हैं, किस प्रकार से चीन जो है वो भारत को चारों तरफ से घेरने का जो है वो प्रयास कर रहा है और किस प्रकार से चीन जो है, आप अपनी स्क्रीन पर देखिए, ये आपको मैकमोहन लाइन नज़र आ रहा है, उधर चीन है, इधर अरुणाचल प्रदेश का क्षेत्र है और इस मैकमोहन लाइन को चाइना जो है वो बिल्कुल नहीं मानता है। और ये जो आपको लाल कलर से जो एरिया नज़र आ रहा है, जिस एरिया को अगर हम बात करें तो चीन बार बार अपना कब्जा कहता है, ये आपको यांगसे नज़र आ रहा है। ठीक है, तो ये क्षेत्र आप जो है वो देख रहे हैं और इस पे जो विवाद हुआ। और आप भारत चीन की सीमा के बारे में अगर हम बात करें तो ये आप देख रहे हैं कि भारत और चीन के बीच में जो सीमा साझा आपको देखने को मिल रही है, ये आपको देखने को मिल रही है, जिसमें वेस्टर्न सेक्टर का एरिया नज़र आ रहा है और ये मैकमोहन लाइन नज़र आ रही है, ये सेंट्रल सेक्टर नज़र आ रहा है, ये ईस्टर्न सेक्टर नज़र आ रहा है, सिक्किम वाला है, आपका अरुणाचल प्रदेश के ऊपर का क्षेत्र है। और line of actual control LAC के बारे में बात करें और ये क्षेत्र आपको जो नज़र आ रहा है ये अक्साई चीन का क्षेत्र है। आगे के मैप में भी हम इसके ऊपर बात करेंगे। और भारत और चीन के बीच में जो कुल सीमा साझाकरण है वो लगभग 4056 किलोमीटर है और चीन 1993 में आधिकारिक तौर पर LAC को जो है वो बॉर्डर मानने को जो है वो राजी हुआ था, पहले ये बिल्कुल भी नहीं मानता था। तो चीन हमेशा कोशिश यह करता है कि भारत के वो क्षेत्र, खासकर अरुणाचल के क्षेत्र या अक्साई चीन के जो क्षेत्र हैं, उस पर कब्जा करने का प्रयास करता है। और भारत अभी हाल में ही आप जान रहे हैं कि जिस प्रकार से माफ़ कीजिएगा चीन अभी हाल में ही आप जान रहे हैं कि जिस प्रकार से चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर के माध्यम से भी अगर आप देखेंगे तो वो एक गलियारा जो है वो पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर के माध्यम से जो है वो बना रहा है और वो सीधे ग्वादर बंदरगाह तक जा रहा है। तो ये वाला क्षेत्र भी जो है वो कहीं ना कहीं इसके कब्जे में है। कुछ और भी तस्वीरें हैं, जैसे कि किरण रिजिजू ने एक जो ट्वीट किया था, उनके दो ट्वीट को जो है वो लिया गया है। आप देख रहे हैं एक ट्वीट जो है 17 दिसंबर 2022 का है और एक ट्वीट जो है वो आपको 29 आप देखिए अक्टूबर 2019 का है। और दोनों में अगर आप देखेंगे तो दोनों में आपको ड्रेस जो है वो समान नज़र आ रहे होंगे, दोनों में फ़ोटो जो है वो समान नज़र आ रहे हैं। तो किरण रिजिजू ने लिखा है कि अरुणाचल स्काउट्स के बारे में उन्होंने लिखा है, जिस पर श्रीनिवास बीवी जो है उन्होंने ट्वीट किए हैं कि देखिए ये दोनों पुराने तस्वीरों के माध्यम से जो है वो ट्वीट किया जा रहा है, एक पुरानी तस्वीर है। और ये किरण रिजिजू ने दिखाया है कि देखिए 9 तारीख को ये घटना हुई और उस घटना के बाद जो है हम जो है वो अरुणाचल के क्षेत्र में गए थे, लेकिन इसके ऊपर भी काफ़ी प्रश्न उठाया जा रहा है। इसके अलावा अगर हम बात करें दोस्तों तो आप ये देख रहे हैं कि लाइन ऑफ कंट्रोल का एरिया है, ये आपका पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर, ये अक्साई चीन का जो क्षेत्र है जिस पर भारत का जो क्षेत्र है जिस पर चीन अपना दावा करता है, और ये अरुणाचल प्रदेश का जो क्षेत्र है जो कि भारत का क्षेत्र है जिस पर चीन बार बार अपना दावा कहता है। तो कुल मिलाकर अगर हम बात करें तो ये जितने भी आपको रेड लाइन नज़र आ रहे हैं वो सब डिस्प्यूटेड बॉर्डर्स हैं, और जो ये आपको ऑरेंज कलर में आपको जो नज़र आ रहे हैं ये आपका जो है वो डिस्प्यूटेड टेरिटरीज जो है वो नज़र आ रहा है। ये सिक्किम का क्षेत्र जो है ये भी डिस्प्यूटेड बॉर्डर्स एरिया आपका भारत और चीन के बीच में। हाल में कुछ समाचार पत्रों के माध्यम से ये भी जानकारी मिली थी कि चीन जो है वो अरुणाचल के इस क्षेत्र में जो है वो अपने गांव को भी बसा रहा है और इस पर भी जो है विपक्ष ने जो है वो सरकार को काफ़ी घेरा था, जवाब मांगा था। इसके अलावा अगर हम बात करें दोस्तों तो आप ये देख रहे हैं ये डिस्प्यूटेड एरिया इंडिया और चाइना के बीच का दिख रहा है। ये अक्साई चीन का क्षेत्र है जो कि भारत का क्षेत्र है जिस पर चीन ने कब्जा कर रखा है, और ये अरुणाचल प्रदेश का जो क्षेत्र है जो कि भारत का क्षेत्र है जिसमें चीन बार बार दावा करता है कि ये हमारा क्षेत्र है। तो ये सारी चीज़ें जो है वो आपको देखने को मिल रहा है। और कुछ वर्षों के पहले हमने देखा भी था 2020 में जो है वो आपका गालवान वैली में भी जो हम देख रहे थे कि काफ़ी जो है वो भारत और चीन के सैनिकों के बीच में झड़प हुई थी, जिसमें कि भारत की तरफ से कुछ सैनिक जो हैं वो शहीद भी हुए थे और चीन के जो सैनिक है वो मारे भी गए थे। तो कुल मिलाकर ये पूरा का पूरा न्यूज़ था दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। आपको इंडिया चाइना के रिलेशंस को लेकर कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। इसके अलावा अगर हम बात करें दोस्तों तो अगर आप unacademy का कोई भी Subscription लेना चाहते हैं तो आपको 6 महीने का Subscription जो है वो 1999 में और 12 महीने का Subscription 9269 रुपये में मिलेगा। अगर आप ANUP10 code का प्रयोग करते हैं तो आपको आपके फ़ी में 10% का डिस्काउंट मिल जाएगा। इसके अलावा अगर हम बात करें दोस्तों तो ये सारे कोर्सेस हैं दोस्तों, इसका लाभ उठा सकते हैं आप। unacademy का ऐप जो है वो गूगल के प्ले स्टोर से जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। एडवांटेज है, इस एडवांटेज का फ़ायदा उठा सकते हैं। ये ऑफ है दोस्तों, इस ऑफ का फ़ायदा उठा सकते हैं। इसके अलावा RO का जो बैच है इसका भी आप लाभ ले सकते हैं, ठीक है। तो ये सारा लाभ ले सकते हैं। इन सभी के लिए जो आपको कोड यूज करना है वो कोड क्या यूज करना है, वो कोड यूज करना है ANUP10 ANUP10।
तो ये आपका नोट्स है यूपी। कैसा लगा सेशन जरूर बताइएगा। चैनल पर पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिएगा। अपने मित्रों के साथ साझा नहीं किया तो साझा कर दीजिएगा। मिलेंगे ऐसे ही और भी बर्निंग इशू के साथ, तब तक अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, तंदुरुस्त रहिए, हंसते खेलते मुस्कुराते हुए जीवन का आनंद लीजिए। जय हिंद, जय भारत।